वेलकम गुड मोर्निंग ओल अफ यू आज हम डिस्कूस करेंगे से मेटलोजी के अंदर हीमोगलोबीन के बारे में जो क्या है एक आरबीशी का कंपोनेंट है या पिगमेंट है आपने देखा था कि आरबीशी की स्ट्रक्ट्यर के अंदर उसके जो कोने है वो क्या है उसके क्या है कि Mayor Heima02 अबोफिंट है कि मोटाई कि वह हुए होते हैं उसके चूंवेलेट था हुमोगलोबीन दूसरी के ऊपर क्या बातना है कि किन से वो बना है और किसलिए कि यह बना है अपनी को दिमा का हुंस्स काम करताहा है कौन से कॉनसी कोशे में रिधार सब्सक्राइब करने वाले कौं Washington सबसे पहले देखिए क्या होता है उसमें दे कमिटेट स्टेंग साहल ऑफ दे माईलोईड सीरीज गीव राइस साहल बनाती है एक से यानि किसी चीज के अलावा यानि लिंफोसाइट के अलावा सारी की सारी जो ब्लड सेल है जैसे वाइट ब्लड सेल लगति है या फिर प्लेट लेट आरपिश उन सारी को कौन फॉर्म करती है नेक्स साहल में क्या है अधा लिंफोसाइट ओनली फॉरम ॉर्म भए लिंफोरीड सीरीज वो किसके दुवारा form की जाती है lymphoid series के दुवारा next the committed stem cell for the erythrocyte give rise to the progenitor cell यानि जो myeloid series है वो RBC के लिए committed stem cell है वो किसमें convert होती है give rise to क्या देती है वो आगे progenitor cell को generate करती है नहीं बनाती है progenitor का मतलब क्या है जनक किसी चीज़ का next progenitor cell यानि जनक सेल्स कौनसी कौनसी erythroboicis में RBC formation में सबसे पहले देखिए DFU दो प्रकार की progenitor cell और the erythroboicis में जो सबसे पहले है वो क्या है DFU कि मतलब breast forming unit erythrocyte और दूसरी कौनसी है CFUV यानि colony forming unit erythrocyte सबसे पहले देखिए DFU it is the large multi-lobulated colony मतलब इसके अंदर क्या है काफी बड़ी बड़ी और काफी सारी lobulated यानि fully colony बनती है next the development of colony require the presence of factor और उन colony का development होता है उसके लिए क्या है इस factor की जरूरत होती उसकी presence जरूरी होती है इसका नाम क्या है BPA यानि breast promoting activity next क्या है DFU is progenitor of CFU यानि breast forming unit है वो किसकी progenitor है किसकी जरूरी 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 के colony forming unit की next CFUE it forms small colonies colonis यानि जो colony forming unit हो क्या है BFU के comparison में चोटी colonis form करती है बनाती है next they do not require BPA factor but require other factor like erythropoietin मतलब क्या है कि जो CSU का development है वो BPA के उपर depend नहीं होता brush promoting activity जो factor था उसके उपर depend नहीं होता but require other factor like erythropoietin लेकिन उनको development के लिए दूसरे factor की जरूरत होती है जिसका नाम क्या है erythropoietin जो कि एक हार्मोन है next CSU cell give rise to blast cell यानि colony forming unit जो है वो आगे कौन सी cell को generate करती है blast cell को blast का मतलब होता है ऐसी cell जो आगे कोई नई तीज को form करते है generate करते है और blast का मतलब होता है ऐसी cell जो क्या है कि इसी cell को पहमेज कर सके तोड सके CSU cells are more mature than BFU यानि colony forming unit की जो cells है वो क्या है more mature है यानि ज्यादा प्रीपक हो है किसके comparison में then BFU यानि प्रस्ट forming unit के comparison में ज्यादा प्रीपक हो है next pro erythroblast they develop from CFU वो किससे दवलब होई है colony forming unit से diameter कितना होता है pro erythroblast का 16 to 20 micrometer mitosis जो होता है यानि यहाँ पे विवाजन चलता रहता है nucleus large होता है साइटप्लाजम क्या होता है pro erythroblast में यानि बहुत ही nature कैसा होता है इसका बेजोफिलिक यानि बेजोफिलिक का मतलब है ठारी है और हीमोगमोबिन अभी तक absent है वो जो क्या है committed stain cell से लेके यानि हीमो साइटोब्लास्ट से लेके pro erythroblast तक की जो stage है वो कितने दिन में complete होती है एक दिन में early normoglast यानि pro erythroblast कि किसमें convert होती है early normoglast में जिसका diameter कितना है 10 to 16 micrometer mitosis क्या है चे होती है mitosis healthy रहती है nucleus large है अभी भी अभी पकवार बीची के अंदर nucleus क्या है absent होता है cytoplasm, bezophilic and scanty और the cytoplasm है वो कैसा है एक तो उसका nature bezophilic है और scanty यानि अभी तक कम ही form हुआ है hemoglobin begin यानि hemoglobin synthesis क्या अभी शुरू हो चुकी है और सोटे से amount में दिखाई देनी शुरू हो जाती है और day two यानि ये procedure early normoblast तक का जो procedure है वो कितने दिन में पूरा होता है दो दिन में next early normoblast फिर किसमें convert होती है intermediate normoblast cell में जिसका diameter कितना है 10 to 14 micrometer mitosis stop हो जाती है nucleus become small और जो केंदरा क्या है पहले के comparison में बिल्कुल चोटा हो गया है hemoglobin accumulate accumulate का मतलब है किसी चीज़ का जमाओ तो hemoglobin के है cell के अंदर बन चुकाए सिंदे साइब हो चुकाए और nature कैसा हो गया hemoglobin के बनने के काँ cell का acidophilis और ये procedure यहां तक की जो procedure है वो कितने दिन में पूरी होती है तीन दिन के अंदर फिर early intermediate normoblast हो कितमे convert होती है late normoblast में diameter कितना यहां तक का 18 days to 10 micrometer nucleus very small and lost और इसका जो केंदर रख है वो यहां तो बिल्कुल ही चोटा हो जाता है late normoblast में या फिर क्या है गायब हो जाता है cell के अंदर से cytoplasm acidophilic and increase in amount और cytoplasm क्या है उसका nature कैसा हो जाता है acidophilic यानि अमली है और इसका amount क्या हो जाता है यानि इसके मातरा क्या है increase हो जाती है और day 4 यानि यहां तक का प्रोसीजर erythropoies का कितने जिन में complete होता है 4 दिन में next है reticulocyte premature cell of RBC यानि RBC से पहले की जस पहले की जो cell है वो क्या है reticulocyte flat disc shape and non-nucleated cell यानि इसकी जो सुरंचना है वो कैसी है बिल्कुल flat यानि सीधी है RBC की shape कैसी होती है by cone cave वो ब्यावता है लेकिन reticulocyte की shape कैसी होती है flat यानि disc shape and non-nucleated cell और क्या है उसमें केंदर क्या हो जाता है absent होता है the slightly bigger slightly bigger than the mature RBC यानि जो pre-pacor RBC है उसते क्या है slightly bigger यानि थोड़ी सी क्या है उसते बड़ी है as the concentration reaches to the level of mature cell और hemoglobin की जो सांदर पा है वो क्या है mature RBC के level के equal हो जाती है take two days for maturation और reticulocyte अजो पूरे तरीक complete maturation में कितने दिन का time लेती है दो दिन का यानि late normal blast तक तो 4 दिन लगेती लेकिन reticulocyte में कितने दिन लगते है 5 और 6 दिन 1% of circulating RBC are reticulocyte और complete human body में जो circulation है उसके अंदर total RBC के अंदर RBC की कितने percent होती है reticulocyte 1% one day of reticulocyte maturation in bone marrow reticulocyte का जो maturation है उसके अंदर जगें कौन सी कौन सी होती है तो एक दिन तो उसका maturation कहां पे होता है bone marrow के अंदर and next day in circulation और दूसरे दिन वो कहां पे आ जाती है circulation के अंदर next erythrocyte mature cell यानि 3 पकवर cell diameter कितना इसका 7.2 micrometer तो आपने एक चीज़ में नोट की होगी कि प्रोएरित्रोब्लास के दाइमेटर कितना था 16 to 20 micrometer और यहां पे दाइमेटर कितना है 7.2 micrometer यानि cell का साइज क्या हो गया decrease हो गया सुरू में साइट अप्लास्म कैसा तो quantity यानि बिल्कुल कम और लेक नोर्मो ग्लास्म में क्या है वो पूरी तरह बन जाता है तो साइट अप्लास्म का amount क्या हो जाता है increase हो जाता है nucleus का साइट सुरू में क्या होता है बढ़ा और लास्म में क्या हो जाता है वो lost हो जाता है गाय हो जाता है सुरू में जो सेल का जो अब मैचर था वो कैसा होता है वेजोफिलिक यानी फारिय है और जैसे हिमोगलोबी सिंतेजि सुरू होती है वो कैसा हो जलता है और आपको प्लॉड का पीज की दरा कुटना होतफ है स plates पार यानी खाल खाला्ग सा रिये होत सबसे पहले देखिए इरिथ्रोपोईटीन इट इस ग्लाइको प्रोटीन हार्मोन इट इस सिक्रेकिट फ्रों किड्नी एड इस्टिम्लेट बै अरिथ्रोपोईशिट मदलब इस आर्मोन का नेचर कैसा है ग्लाइको प्रोटीन यानि ग्लुकोज से मिलकर बना हुआ हार्मोन है that is secreted from kidney और जो excrete कहां से किया जाता है स्तरावित किस से किया जाता है kidney से, कौन जो और गन से स्तरावित किया जाता है kidney से and stimulate the erythropoies stimulate का मतलब होता है उत्प्रेरीद करना किसी चीज़ को पर यह क्या है erythropoies को RBC formation को जाने stimulate करता है उत्प्रेरीद करता है next hormone है androgen stimulate erythropoies there for men have higher RBC compare to women androgen hormone आपको पता है males के अंदर secret होता है androgen क्या करता है erythropoies को stimulate करता है और इसलिए क्या है men's के अंदर क्या है RBC count ज्यादा होती है किसके comparison में किसके compare में women's के compare में next estrogen they have inhibitory effect on erythropoies inhibitory का मतलब है किसी जीश को बंद करना या उसको stress करना दबाना यह क्या करता है अगर यह hormone secret होता है तो erythropoies को क्या कर देता है उसके process को slow कर देता है inhibit कर देता है next और कौन से कौन से हार्मोन है जो क्या है erythropoies के अंदर help करते हैं तो देहें एक दो थाइरोक्सिन कोर्टीशोल and growth hormone help in production of RBC यह क्या है RBC के production में help करते है और क्या है dietary factor iron is required for the synthesis of hemoglobin यानि जो regular आप diet लेते हो खाना खाते हो उसके अंदर कौन से जीज़ का compulsory होना जरूरी erythropoies के लिए iron का होना जरूरी है क्योंकि आपको पता है कि erythropoiesis के अंदर hemoglobin का क्या होता है synthesis हमoglobin synthesis होता है और hemoglobin किसे मिलकर बना है चार iron के compound से एक hemoglobin का molecule बनता है तो regular diet के अंदर hemoglobin यानि iron का होना compulsory है hemoglobin synthesis के लिए और क्या है vitamin B12 is necessary for maturation of RBC और vitamin B12 का क्या है बहुत ही compulsory होना जरूर ही है आपकी diet में क्योंकि क्या है यह RBC के maturation के अंदर help करता है important role play करता है next factor affecting erythropoiesis सबसे पहले देखिए कौन सा factor है अगर normally याद रखे तो oxygen supply to the tissue decrease oxygen आपको पता है oxygen का level जैसे ही decrease होगा और kidney उसको detect करेगी detect करके कौन सा hormone secret करेगी erythropoietin secret करेगी तो क्या होगा increase RBC यानि RBC formation increase हो जाएगा erythropoiesis दूसरा factor कौन सा है जो इसको effect कर सकता है healthy bone marrow यानि erythropoiesis के लिए compulsory है कि आपका bone marrow है वो कैसा होना जी है healthy यानि पूरण के स्वस्थ होना जी है तीसरी चीज कौन सी है healthy liver और आपका जो liver है वो भी क्या होना जी है स्वस्थ होना जी है erythropoiesis के लिए why का मतलब है क्यूं सबसे पहले तो storage of iron यानि वो क्या है liver के अंदर किसका storage होता RBC breakdown के बाद iron का और vitamin B12 का erythropoiesis in fetus और fetus के अंदर क्या है और liver अगर वक्त नहीं होगा तो आपको पढ़ता है liver 1 fetus के अंदर 3 महीने बाद RBC formation का काम भी करता है जो की चीज़ क्या है यानि dietary factor कौन से है एक तो iron जो किसके अंदर काम में आता है hemoglobin formation में दूसरा vitamin B12 and folic acid जो क्या है DNA synthesis and cell division में काम में आता है तीसरा क्या है protein जो क्या है globulin globulin formation में काम में आते जो hemoglobin का एक part है next क्या है androsan thyroid and glucocorticoid hormones stimulate eristroposis यह क्या है सारे के सारे hormones RBC formation को stimulate करते हैं उत्पर रिज़ करते हैं आज का जो lecture आपका वो किसके उपर है hemoglobin के उपर और आपको पता hemoglobin कहाँ से लिया गया है RBC के अंदर से ठीक है इसके अंदर देखिए सबसे पहले a red protein responsible for transporting oxygen in the blood of vertebrates मतलब क्या है कि एक लाल protein इसके लिए responsible है oxygen transportation के लिए in blood cells of vertebrates यानि कसे रुकियों में जो oxygen gas है उसको transport करने के लिए एक लाल रंकी protein present होती है उसी को क्या बोलता है hemoglobin its molecule comparize for subunit और ये क्या है molecule किसे compare हुए है यानि complex यानि किसे composed हुए है four subunits च्यार एक आई होसे जिसके अंदर आपको पता है कि दो तो alpha present होती है दो beta जो क्या है global chain होती है और इन दो alpha दो beta total unit कितने होगी च्यार और च्यारों के साथ क्या कंपोजड होता है च्यार आईरन के molecule is containing iron atom और परते इक सब येनिट क्या contain रखती है iron के atoms को रखती है bind to a hem group जो किसके साथ attach होते है hem के साथ यानि hemoglobin के साथ attach होते है next HP is a large complex conjugated protein molecule synthesized in the developing RVC in bone marrow and consists of two parts HP is a large complex यानि ये क्या है एक बड़ा और जटिल complex conjugated मतलब जुडा हुआ कि नहीं चीज़े हो सकती किसी सीज़ों से मिलकर बना protein complex protein molecule है synthesized in यानि फंता किसमे है index developing RVC यानि RVC जो develop RVC क्या है formation चल रहा है आपको पता है early normoblast में hemoglobin synthesis शुरू होती है तो developing RVC में क्या होता है hemoglobin का synthesis होता है in bone marrow जगह कों सी है human body में bone marrow के अंदर and consists of two parts और ये है आपको पता है hemoglobin 2 portion से मिलकर बना है पहला part कौन सा है protein part जो कितने percent है 95% hemoglobin के अंदर globulin is the protein part and it's colorless यानि globulin क्या है एक protein part है hemoglobin के अंदर और ये क्या है colorless portion है next क्या है दूसरा hem part जो कितने percent है 5% जो क्या है iron containing part जिसके अंदर क्या होते है चार तो iron के molecule होते है और पॉर्फ आइरिन ring होती है जो color के लिए responsible होती है next it forms 95% of dry weight of an RBC मतलब ये क्या है कि total RBC जो dry RBC अगर सुकी होई RBC का weight देखें तो उसके कितने percent form करता है 95% molecular weight of hemoglobin is 6445 gram पर mole और hemoglobin molecule का weight कितना है सबसे पहले देखिए शुरू से एक बार फिर कि a red protein responsible for transport oxygen in the blood of vertebrate मतलब क्या है कि कसे रुकियों के अंदर oxygen gas को transport कर रहे के लिए यानि एक दूसरी जगह ले जाने के लिए जो protein responsible अलाल कर नर्की वही क्या है chemoglobin तो से रुकियों में मतलब कै ऐसे ऐसे animals जिनके अंदर कै spinal cord बगएरा present हो spinal cord, cartilage, muscle सारी चीज़े present हो next its molecule compareize for subunit और इसका hemoglobin molecule है वो किसमे मिलकर बनाए 4 subunits से is containing an iron atom bound to a team group और परतेख जो unit है वो क्या है एक iron का molecule contain करती है रखती है या उतके साथ binding करती है next क्या है HB is a large complex conjugated protein molecule synthesized in the developing RBC in warm arrow hemoglobin क्या है that is complex conjugated protein है यानि जूड़ी हो काफी molecule से मिलकर बनी हुई protein है synthesized in the developing RBC यानि जिसका formation कहांपे होता है developing यानि developed for a red blood cell के अंदर होता है and consists of two parts और जो किसे मिलकर बनी है दो parts पर बनी है एक तो protein part जो कितने percent है 95% और दूसरा क्या है globulin is the protein part it's colorless और जो क्या है protein कौन सी present होती है globulin और जो कैसा है colorless part है यानि जिसका कोई भी color नहीं होता जो कितने percent form करता है hemoglobulin का 95% यानि पिच्छान में परसेंट next क्या है heem part यानि 5% होता है बचा हुआ portion जो क्या है iron containing part जिसके अंदर क्या present रहता है heem portion में एक तो iron का molecule यानि क्यार iron के molecule और क्या है porphyrin 3 जो क्या है colorful compound यानि hemoglobulin के लिए red color के लिए iron containing compound ही responsible होता है next it falls 95% of cry weight of NRBC और ये क्या है सूकी हुई RBC के 95% weight कौन form करता है hemoglobulin form करता है next क्या है molecule weight of hemoglobin is 6445 gram पर ml और उसका molecular weight कितना है 6-4-4 5 gram पर ml next hemoglobin is globular molecule made of 4 subunits hemoglobin क्या है globular का मतलब क्या है gola car ठीक है इसके अदर जो 4 proteins होती है 2 alpha 2 beta proteins की जो 10 होती है वो कैसे होती है globular यानि gola car तो ये कैसा molecule है globular molecular molecule है made up of 4 subunits उन्जो क्या है 4 चोटी काईयों से मिलकर बना है each subunit यानि उन 4 subunits के अंदर से each परतेएक subunit contain a hemoyti यानि परतेएक unit के अंदर किसका एक iron का compound जोड़ा होता है conjugated way polypeptide यानि polypeptide से जुड़ा होता है और 4 polypeptide form the globulin protein of hemoglobin molecule और जो 4 polypeptide है वो क्या है hemoglobin का globulin portion form करती है next there are two pair of polypeptide in each molecule of hemoglobin यानि परतेएक hemoglobin molecule में दो जोड़ी polypeptide present होती है यानि पता है आपको HbA के अंदर 2 alpha chain होती और 2 beta chain होती है तो कितनी होगी वो जोड़े के अंदर present होगी और वही क्या है 4 sub unit होती है अगर 2 तो को आप जोड़ोगी तो कितनी होगी total 4 units होगी और 4 unit के साथ एक molecule जिसका जूड़ा रहता है iron का यानि 4 unit के साथ total 4 iron के molecule जूड़े रहते है एक-एक molecule एक-एक unit के साथ जूड़ा रहता है सुरूशी देखिए HB is the globular molecule made up of 4 sub unit हिमोग्लोबिन क्या है globular यानि गोलाकार molecule है जो क्या है 4 sub unit से मिलकर बना है दूसरा क्या है each sub unit contain a heme moiety conjugated to polypeptide और परतेग जो sub unit है वो heme moiety से जूड़ी रहती यानि iron molecule से जूड़ी रहती है polypeptide band से next 4 polypeptide form the globulin protein of hemoglobin molecule और 4 polypeptide की chain जो क्या है 4 units क्या form करती है chain क्या है 4 unit कौन से polypeptide की protein को आपको पता है proteins है वो polypeptide bond से मिलकर वनी होती है 4 unit कौन से होगी 2 तो alpha 2 beta जो क्या form करती है जो क्या form the globulin protein 4 of hemoglobin molecules यानि 4 unit मिलके hemoglobin का globulin portion form करती है जिसके अंदर 2 alpha होती है 2 beta होती है next there are 2 pair of polypeptide in each molecule of hemoglobin यानि परते hemoglobin के अंदर 2 जोड़ी क्या होती है polypeptide होती है जोड़ी के अंदर प्रेजन होती है 4 units 2 alpha होंगी 2 beta होंगी या 2 alpha होंगी 2 gamma होगी या 2 alpha होगी 2 delta होगी next क्या है hemoglobin type यानि hemoglobin कितने परकार का होती है normally क्या include किया गया सबसे पहले कोलता है hemoglobin A जो क्या है makes up about 96% of hemoglobin found in adults यानि adult के अंदर 90% कौन सा hemoglobin का type पाए जाता है A का it contains जो रखता है 2 alpha chain and 2 beta chain मतलब ये chain कौन सी है protein से related globin protein की जो chain होंगी जिस के अंदर क्या है 2 तो alpha chain होती है SBA के अंदर और 2 कौन सी होती है beta chain दूसरा hemoglobin कौन सा है HBA2 makes up about 2% of hemoglobin found in adults और बचा हुआ जो 4% है उसमें सी 2% कौन सा hemoglobin पाए जाता है HBA2 जो किस से composed हुआ है it has 2 alpha इसके अंदर भी क्या होगी 2 तो alpha chain होगी किसकी globin protein की and 2 delta protein chain और 2 क्या होगी delta protein chain होगी आपको पता है HBA में भी 4 chain है 2 alpha और 2 beta और HBA2 में भी 4 chain है alpha तो similar है और delta क्या है अलग है next क्या है hemoglobin F make up about 2% of hemoglobin found in human fetus यानि ये क्या है कि adults के अंदर तो 2% होता है और ये क्या है कि fetus के अंदर पाया जाता है क्योंकि आपको पता है fetus के अंदर एक pregnancy की time पे जो fetus है या embryo वो direct environment से oxygen को नहीं लेता वो क्या है अपनी ये mother से लेता है तो उसके लिए कौन सा hemoglobin responsible होता है Hbis यानि fetal hemoglobin इसके अंदर क्या होता है it has 2 alpha and 2 gamma protein chain और इसके अंदर क्या होगा जो alpha chain होगी और 2 gamma chain होगी यानि 4 chain present होगी शुरू में देखिए Hbis वो कितने % form करता है 46% और जो composed कि से हुआ है 2 alpha chain से और 2 beta chain से जो क्या है और दोनों के साथ तो तिल कितनी होगी चार और चार ही किसके molecule present होगे iron के यानि परते एक chain से एक iron का molecule जोड़ा होगा दूसरा क्या है Hb2 जो 2% form करता है और adult के अंदर पाया जाता है इसके अंदर 2 alpha chain होगी तो delta chain होगी और चार iron के molecule होगे जो परते एक polypeptide chain से जोड़े हुए होगे Next क्या है Hemoglobin F यानि fetal hemoglobin जो adult के अंदर तो 2% पाया जाता है उन जो composed किसके हुआ है 2 alpha से और 2 gamma से Next Normal value यानि hemoglobin की जो normal range है वो क्या होती है तो male के अंदर कितनी होती है 14 to 16 gram पर deciliter यानि 100 ml के अंदर 16-16 gram क्या पाये जाता है Hemoglobin पाये जाता है क्योंकि आपको पता है Man के अंदर RBC count भी थोड़ा ज्यादा होता है तो hemoglobin की मातरा भी क्या होगी ज्यादा होगी Next female female के अंदर क्या होगा 12-17 gram पर ml या तेंसी लिटर यानि per 100 ml में 12-17 gram hemoglobin पाये जाएगा females के अंदर Infants के अंदर क्या होगा Up to 20 gram पर ml यानि 20 gram 100 पर 100 ml के अंदर present होगा Next है hemoglobin oxygen carrying capacity यानि hemoglobin की oxygen को bind करने की जो capacity है वो क्या है तो 1 gram hemoglobin कितनी oxygen को लेके जाता है 1.3 ml oxygen यानि 1.3 ml oxygen को लेके जाता है और 100 ml blood के अंदर कितने gram hemoglobin होता है 15 gram यानि 15 gram तो 15 को multiply करोगी किसे आफ 1.3 ml से तो टोटल कितने होगे 100 ml में कितनी oxygen होगी 20 ml oxygen यानि एक ताइम में 100 ml blood है वो कितनी oxygen लेके जाता है 20 ml oxygen next Hbps oxygen carrying capacity is excessive than Hbps यानि fetal hemoglobin की oxygen से binding होने की capacity क्या है ज्यादा होती है किसके comparison में Hbps के comparison में next आफ देखिए hemoglobin की structure तो इसमें क्या दिखाया गया है सबसे पहले तो हिमोग्लोबिन किसमें प्रजेंट होता है Rbps के अंदर को नों के अंदर तो इसमें सबसे पहले ऊपर देखिए एक तो iron का molecule है एक alpha chain है दूसरा क्या है बीटा chain है पहली red color की क्या है alpha chain फिर green color की क्या है पीटा chain है जिसके साथ भी क्या दूड़ा हुआ है इम group यानी iron का molecule तीसरी क्या है blue color की जो क्या है फिर alpha chain है जिसके अंदर भी एक क्या दिखाया गया है iron का molecule और लाश्टे में क्या है पीटा chain है जो क्या है थोड़ी सी प्रतेग हीमोगलोबिन मोलिक्यूल के अंदर चार पोली पेप्टाइड चैन होती है दो एलफा दो बिटा और चारों चैन के अंदर एक एक आईरन के मोलिक्यूल जुड़े हुए होते हैं नेक्स क्या है इमोगलोबिल Ο को टास्पोर्ट करता है आपको पता है तो ऑक्सिजन कहां पिया गई लंग्स में बलड़ गया तो क्या है kiedy बाइंड क्या है अधर ऑर ग़र्व के साथ यह तर अगा गया है थेखर है करेंड जो यलो किलर पिगमेंटन के साथ क्या самое यह उक्साइड को उठाके वापिस लंग्स तक ट्रांसपोर्ट कर देती है नेक्स्ट आइग केमिकल स्ट्रक्चर जिसके अंदर आप देख सकते हो कि वही दिखायागे कि चार क्या है और विटा है यह जो जो है कि थेंक्स तू ओल् आगे का दो आप completo हो वह किस पे होगा इमोगलोबिन की स्ट्रक्चर के उपर कि वो किसे मिलकर कंपोज्ट हुआ है